Hello students, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम करेंगे class6 का Social Studies Olympiad का सेट ए, जो कि 22 दिसंबर को हुआ था। इसमें 50 क्वेश्चन था और बच्चों को मिला था 1 आवर। हिस्ट्री 20 question, geography 15 question, social and political life 10 question और अचीवर सेक्शन का 5 क्वेश्चन था, जिसका एक क्वेश्चन का 3 मार्क्स था अचीवर्स का, बाकी का 1 1 मार्क्स था। तो चलिए इनका सॉल्यूशन देखते हैं। पेपर का लेवल है वो बहुत ही स्टैंडर्ड का है, तो मेरे ख्याल से जो बच्चा इसमें 35 प्लस स्कोर करेगा वो अच्छे मार्क्स माने जाएंगे। तो चलिए इनका सॉल्यूशन देखते हैं। हिस्ट्री से पेपर का स्टार्टिंग था, तो क्वेश्चन नंबर 1 में which of the following river flowed through Magadh Mahajanapada. तो एंशिएंट इंडिया में 16 महाजनपद थे, जिनमें मगध भी था एक, उसमें गंगा और सोन नदी बहती थी। Question number 2, dash is was a famous scholar who prepared a grammar for Sanskrit. तो ये पाणिनि ने संस्कृत ग्रामर को बनाया था। क्वेश्चन नंबर थ्री, थ्री में देखेंगे आप, who among the following compose the Buddha Charit, a biography of Buddha. तो ये अश्वघोष ने बुद्ध चरित की रचना की थी। क्वेश्चन नंबर 4 में प्रथमा कुलिका ये चीफ क्राफ्ट्समैन को बोला जाता था। जब आप इसको स्क्रैम्बल, स्क्रैम्बल करेंगे तो ये हो जाएगा बुर्ज होम। तो बुर्ज होम में क्या था, people built pit house which were dug into the ground. Burj home में लोग नीचे जमीन को खोद के घर बनाते थे, Burzahom. Question number 6, which among the following not an archaeological source. तो इसमें रिवर्स हो जाएगा, बाकी ऑर्नामेंट, टूल्स, टेम्पल ये आर्कियोलॉजिकल साइट में होती हैं। मतलब इनसे हम पता लगाते हैं कि ये इधर ऐसे होते थे, हिस्ट्री का मतलब पता लगाया जाता है इनसे। क्वेश्चन नंबर 7, इनमें आर्याज थे ये लोग और वो अपने ओपोनेंट को दस्यूज बोलते थे, दस्यु। Which is northern black polished ware, ये क्या था, a type of extremely fine pottery. Okay, select the incorrect match, इसमें कपिल हो जाएगा क्योंकि उन्होंने सांख्य दर्शन, दर्शन होते थे, हर ऋषि अपना अपना दर्शन लिखता था, तो उसमें कपिल ने सांख्य दर्शन लिखा था, ना कि वेदांत। वेदांत ये आगे चल के शायद शंकराचार्य ने लिखा था। द बुक नेम्ड अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखी गई थी, चाणक्य। चाणक्य का नाम आपने सुना होगा, विष्णुगुप्त, और इसको कौटिल्य भी कहा जाता था, जिन्होंने चंद्रगुप्त का साथ देके घनानंद को हराया था। बाद में इसी का पुत्र अशोक हुआ जो बहुत फेमस हुआ। क्वेश्चन नंबर 11, इसमें famous Kushan ruler who organised a Buddhist council, तो इसमें आ जाएगा कनिष्क के काल में बुद्ध सभा हुई थी एक।
Dash is recognise as the author of Sanskrit Ramayana. Sanskrit Ramayana किसने लिखी थी? वेदव्यास ने। रामायण के रचयिता वेदव्यास को ही माना जाता है। सॉरी, इसमें वाल्मीकि आएगा, मैं गलती से वेदव्यास बोल दिया। वेदव्यास ने तो महाभारत लिखा था, रामायण वाल महर्षि वाल्मीकि ने की थी इसकी रचना। Question number 13, Harisena was the court poet of. Harisena किसका था? समुद्रगुप्त का राजकवि था। क्वेश्चन नंबर 14, 14 में गौतमीपुत्री श्री सातकर्णी, तो ये गौतमीपुत्र सातकर्णी सातवाहन वंश का बहुत ही प्रसिद्ध राजा था। गांधार स्कूल ऑफ आर्ट ये कुषाणों ने बनवाया था। The Indian National Congress 1885 में अंग्रेजों के टाइम एक कांग्रेस बनी थी, मतलब ये जो अपनी आज की कांग्रेस है इसकी स्थापना हुई थी। ए ओ ह्यूम एक अंग्रेज अधिकारी था, ये रिटायर्ड, उसने अंग्रेजों से लड़ने के लिए अपनी मांगे मनवाने के लिए कांग्रेस की स्थापना करवाई थी। क्वेश्चन नंबर 17, बक्सर। बक्सर की लड़ाई में नवाब सिराजुद्दौला और नवाब ऑफ अवध मिलके अंग्रेजों से लड़े थे, जिसमें ये हार गए थे। Question number 18, immediately after dash Gandhi ji called off non cooperation movement. किसकी घटना के बाद मतलब गांधी जी ने ऐसे आंदोलन वापस ले लिया था? ये चोरा चोरी में कुछ अंग्रेजों को, पुलिस वालों को एक चौकी में मार दिया था, इसलिए महात्मा गांधी बोले अब हम ऐसे आंदोलन को बंद करते हैं। अगर ये घटना नहीं हुई होती तो शायद भारत पहले आज़ाद हो गया होता। उन्नीस नाइनटीन फोर्टी सेवन से शायद पहले ही इंडिया आज़ाद हो जाता। क्वेश्चन नंबर 19, ये सरोजनी नायडू हैं, किसी भी कांग्रेस की फर्स्ट वुमेन लीडर प्रेसिडेंट। अब, अब जैसे मल्लिकार्जुन खड़गे को बनाया गया है राहुल गांधी को हटा के। In the word Palaeolithic, palaeo means old और लिथिक मीन्स स्टोन, ओल्ड स्टोन। अब ज्योग्राफी का देखेंगे हम, भूगोल। क्वेश्चन नंबर 21 ये हो जाएगा option A Russia. Question number 22 Jupiter हो जाएगा आउटर प्लेनेट में। चार प्लेनेट इनर हैं, चार आउटर हैं। मरकरी, वेनस, अर्थ, मार्स ये इनर है और बाकी आउटर। हिमाद्री ये क्या है? अनामुड़ी पहाड़ी पर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 24, 24 में क्या हो जाएगा? स्टेपीज ये अफ्रीका में नहीं है, शायद ये दक्षिण अमेरिका में, बाकी ठीक है। ऑप्शन बी इसका रॉन्ग मैच है। डाउन्स ये क्या है? ग्रास लैंड्स हैं, ये घास के मैदान। Okay, grass lands. Question number 25 में option A Konkan coast, Malabar coast हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26 में पता है नॉर्थ में आता है हमेशा pole star. Question number 27 में मरकरी हो जाएगा। मरकरी का कोई भी प्लेनेट नहीं है और 88 डेज में सबसे पहले ये अर्थ का रिवोल्यूशन कर लेता है क्योंकि ये सन के बिल्कुल ही पास में है। इसमें आपको इंटरनेशनल बाउंड्री दिखाना था तो ये इंटरनेशनल बाउंड्री के लिए सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन में option C one and three only from the sea altitude. Okay, distance from the equator से इसका क्लाइमेट का चेंज मतलब होता है, फर्क नहीं पड़ता। हालाँकि ऐसे माना तो जाता है कि इक्वेटर से जितना दूर जाएँगे उतना सर्दी होता जाएगा। सॉरी, इसका सी सही रहेगा मेरे ख्याल से, सी रहेगा answer correct. Question number thirty, thirty में हो जाएगा correct answer option A Telangana, not a peninsular plateau, बाकी सब में पहाड़ है आपको पता होगा। Question number thirty one, physical map हो जाएगा। फिजिकल मैप में क्या होता है, अर्थ माउंटेन रिवर ये दिखाया जाता है। पॉलिटिकल मैप में क्या होता है, स्टेट की बाउंड्री दिखाई जाती है, ठीक है। Question number thirty two, option four and five only, fax and landline phone. Okay, these are not means of personal communication. ये फैक्स और लैंडलाइन फोन क्या है, ये पर्सनल कम्युनिकेशन का एग्जाम्पल है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, ये हो जाएगा करेक्ट आंसर और इसका option D, imaginary horizontal line dividing the globe into two equal half, equator हो जाएगा ये। Question number thirty four, biosphere include those parts of earth where life exist. Question number thirty five, इसमें both A and B Godavari और नर्मदा ईस्ट फ्लोइंग, बाकी सब क्या है, पश्चिम की ओर बहने वाली नदियाँ हैं, और ये ईस्ट फ्लोइंग रिवर है नर-, गोदावरी और नर्मदा। ओके, अपनी कंट्री में मैक्सिमम रिवर क्या होता है, पश्चिम वेस्ट टू ईस्ट बहती हैं, मगर गोदावरी और नर्मदा ये क्या है, ईस्ट टू वेस्ट बहती हैं। ओके, <coughs> उसके बाद polity, social and political life, question number thirty six, इसमें ट्वेंटी टू लैंग्वेज को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जगह मिली है। थर्टी सेवन डिस्क्रिमिनेशन, अस्पृश्यता का सिद्धांत, ये man mostly belief are false, it is called discrimination. Which type of government is chosen by people, democracy. Democracy में क्या है, लोग अपनी सरकार चुनते हैं। डिक्टेट-, डिक्टेटरशिप में क्या होता है, जैसे, अ, नॉर्थ कोरिया में है, ओलिगार्ची में बहुत सारे लोगों द्वारा शासन किया जाता है, मोनार्की में जहाँ राजा होता है जैसे इंग्लैंड में है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में क्या है, it is two tier system, Panchayati Raj नहीं है, थ्री टायर है ये। इसमें ग्राम पंचायत, ग्राम सभा और जिला परिषद होता है, three tier.
क्वेश्चन नंबर 40, ये क्या है? Remittance. Question number 41, Antonio Guterres is the current secretary general of the UN, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासभा के अध्यक्ष हैं। Question number 42, all of this, freedom to follow any religion, fundamental rights हैं ये अपने सभी। क्वेश्चन नंबर 43, 26 जनवरी उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी नाइन को बन के तैयार हो गया था और इसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। इसी दिन हम रिपब्लिक डे मनाते हैं 26 जनवरी 1950 के याद में, क्योंकि हम इस दिन पूरी तरह से रिपब्लिक हो गए थे। क्वेश्चन नंबर 44, बुद्धिज्म के प्रभाव में आके इन्होंने अपना हिंदू धर्म चेंज किया था अंबेडकर ने। क्वेश्चन नंबर 45 का करेक्ट आंसर हो जाएगा सभी। Which of the following is a veto power in UN secretary. तो आप देखिए वर्ल्ड में सबसे पावरफुल कंट्रीज यही हैं, यूएसए, यूके, यूके मतलब England, Russia, France and China. उसके बाद लास्ट सेक्शन है अचीवर सेक्शन, इसमें दिया गया था पहले पजल को भरना था, उसके बाद बताना था कौन नहीं है। तो इसमें करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, the he was the court poet of Pulakeshin द्वितीय। यहाँ रवि कीर्ति आएगा मगर रवि कीर्ति इधर कहीं भी नहीं है। पुलकेशन द्वितीय का राजकवि थे Ravi Kirti. Question number 47 में ये हो जाएगा कि स्टेटमेंट तो सही है बट टू इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 48, 48 का ऑप्शन हो जाएगा C, 1 2 and 3 only. Question number 44 ये बन गया पैसिफिक, तो यहाँ पर both A and B correct है, सी करेक्ट नहीं है क्योंकि पैसिफिक सबसे लार्जेस्ट है। क्वेश्चन नंबर 50, 50 में करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, sorry option A, 50 में करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये था class6 का साइंस, सोशल साइंस का, अ, ओलंपियाड सॉल्यूशन। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.